सबी नेतागन दोस्तों और भाईयों जहां तक मैं समस्ता हूं कि हम लोग को लड़ना चीए साथ लड़े अकेला लड़े लेकित लड़ना चीए देश भर की परिशिती की बयान मैं कर रहा हूं मैं इसलिए देश भर की बयान कर रहा हूं कि बंगाल में अलग सी परिशिती बन चुकी है महाराश्रा में कोशिश की जा रही है कि हम सब जान इखटा लड़े लेकिन दो चीजे जो है वो सबसे बड़ी चीजे मैं यहाँ पर मानता हूँ इलेक्टरल बॉंड आ चुका है और हर चैनल पर अमिच्शा का बयान आ रहा है कि हमने जो है इलेक्शन के माध्यम से जो काला ध्रम था उसको भगा दिया है लेकिन मैं मोदी जी से और आमिच्शा से पूछना चाहता हूँ फ्यूचर गेमिंग एन होटेल सर्विस कमपनी है कि जिसकी 2021-2022 की जो नेट प्रॉफिट है ये नेट प्रॉफिट ये 215 करोड का है और उन्होंने इलेक्शन बॉण्ड जो है वे 1360 करोड का खरीद लिया है जब कमपनी का प्रॉफिट ही 200 करोड है तो 1300 के बॉण्ड वहाँ कहां से खरीद लिये इसका इविवरन तो होना चीए मैं ऐसे कहीं कमपनियों का नाम दे सकता हूँ क्या हम लोग इनको टार्गेट करेंगे या नहीं करेंगे मोदी से ये सवाल पुछेंगे या नहीं पुछेंगे और हम लोग जरूर पूछना चाहेंगे कि आप कह रहे हो अमीज साथ से हम कह रहे हैं कि आप टीवी पर जवाब देते हो तो इसका जवाब दीजिए कि इस कमपनी के पास तेरा सो करोर रुपे कहां से आए इसका जवाब होना चीए आप इन पर हीडी की इंक्वाइरी करवा रहे थे लेकिन इंक्वाइरी की इंक्वाइरी अब रुक शुकी है इसी एक परिस्टी है मैं समझता हूँ कि एक मामला है कि जिसको हमने उठाना चीए दूसरा प्रियांका गांधी जी से मेरी नम्रविनन्ती है कि मोधी जी कहता है कि ये देश मेरा परिवार है ये बात सही है कि ये देश उनका परिवार है लेकिन उसका उनका जो असली परिवार है उनमें से एक मैला उनके साथ में नहीं रहती है हो सकता है कि अगले साल के इलेक्षन में जो हो रहा है मोधी जी दोबारा प्राइम मिनिस्टर ना बने कांग्रेस पार्टी के अद्ध्यक्से से भी मेरी दरखास्त है कि हम लोग इस मुद्दै को उठा है और हिंदु समाज के अंदर फैमिली का जो रिस्ता होता है वो सबसे गहरा रिस्ता होता है मुदी जी उस रिस्ते को निबाए और अपनी पत्ती को अपने साथ में लेके रहा है दो-चार दिन बाकी है उसके लिए हम लोगों को लड़ना चीए मैं उमीद करता हूँ कि खरगे जी जब बात करेंगे इस पर ज़रूर अपनी टिपनी यहां पर करेंगे क्यों कि वह हिंदू संस्कूती के बात करते है हिंदू रिवाज के बात करते है और वोई रिवाज और वोई उसको मांदे के लिए त्यार दी परस्टनल मामलाएं मैं जानता हूँ लेकिन कल्च्रल की चर्चा जो है यह आरेसस ने शुरुवात की कल्च्रल नैसलीजम की कई कल्च्रल हिंदूइजम की कई अब वो अगर अदा नहीं कर रहे है तो मैं समझताओं कि हमनों की जिम्मेदारी होती है को उनको उनकी बात समझा है और उसको अदा करने के लिए वो अपना अधकार के लिए वो लड़े और हम लोकुन को शिका एसी एक परशी दिया है दोस्तों पांच मिनिट का वक्त होते आ रहा है मैं और एक बात यहां पर कहूंगा पुरावल गांदी सी से मेरा दर्कास थे यहां पर वो यह है कि EVM जो है 2004 से मैं उससे लड़ रहा हूँ आज भी मंबई हाई कोट में उसके लिए मैं लड़ रहा हूँ पिछली छे महिने से जब EVM इंक्वाइरी की बात आई तो ELECTION COMMISSION उसको टाल रहा है उसकी जो मशीन आती है वो अमरीका से आती है लेकिन वहां के जो चिप उस पे दो है स्टोरेश चिप जो है वो यहां 20-25-25 रुपए में मिलते हैं कि जिसको मैनुपलेट होता है राउल गांदी से मेरी दर्खास थे पार्लमेंट भी किस पे विश्वास करे पेपर ट्रेल पे विश्वास करे और EVM पे विश्वास करे तो पार्लमेंट ने कानून से कहा है कि अगर difference आया EVM के counting में difference आया और पेपर ट्रेल के counting में difference आया तो मानना है कि पेपर ट्रेल का जो vote है वो यह आपको मानना है EVM को बगल में रखना है क्या हम लोग किस election के पहले election शुरुवात होने के पहले election commission को घराव डाले सब पार्टियां उसे मिले कि अगर कोई candidate अर्जि करता है application करता है कि verified paper trail जो है वो counting होना चीए उसका application मन्जूर होना चीए क्या हम लोग इसके लिए लड़ने के लिए तयार है दिल्ली में हम लोग को यहां पर जाना होगा मेरावल गांधी से बिंती करता हूँ कि वो अगर date एलान करेंगे तो शायद हम लोग उसमें सामिल होगे बड़ी संक्या में सामिल होगे यह मैं आशावाद यहां पर करता हूँ रही बात लोग सुत्री साफ सुत्री क्यारेक्टर के लोग चाते यह जो फैमिली वाद है दूसरे चीजे जो है लोग उससे उप गया है हम लोग उससे बाहर निकले और मैं इस मंद से कहना चाहता हूँ कि हम लोग अपना इस माल एकलिस महराष्टा के लिए परिवारवाद के लिए खर्च करने के लिए तिया हम आपके साथ है आमाद भी हो डेमोकरसी सोशलाइजेशन हो कैंडिडेचर का डेमोकरसी सोशलाइजेशन हो ना यह हो किसी एक परिवार से किसी एक कास से ज्यादा से ज्यादा लोकसवा के उमेदवार हो और हम उनके उनको पीछे सिर्फ वोट बैंक बने हम लोग वो बनने के लिए तयार रही है मैं इनी बात उसके साथ आप से रजा लिता हूँ कि पांच मिनित का वक्त खतम हो चुका है जबीज जबेदा जयाँ कि उचे जब जयाँ कि उनके से ड़ीघ